हेलो प्यारे बच्चों, शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की पहले क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चंस हैं केस बेस्ड और चैप्टर है polynomials class 9th। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, एंड तक देखना, बहुत कुछ सीखोगे और जानोगे चैप्टर के डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स। देखते हैं पहला क्वेश्चन हमें क्या कहता है, जल्दी से देखते हैं पहले क्वेश्चन को। हालांकि केस बेस्ड क्वेश्चंस की अगर मैं बात करूं तो उनसे घबराने और डरने की बिल्कुल बात नहीं है। सारे क्वेश्चंस आपके एप्लीकेशन क्वेश्चंस हैं जो आपने ऑलरेडी कॉन्सेप्ट सीखे हुए हैं, बस उन्हीं कॉन्सेप्ट्स को हमें रिवाइज करना है, क्वेश्चन को रीड करना आना चाहिए, that's it. देखो मैं आपको एक ट्रिक सिखाता हूं। मैं हमेशा एक बात बोलता हूं कि आपको ये सब पढ़ना ही नहीं है, कोई पैराग्राफ मत पढ़ो, सिर्फ पहला क्वेश्चन पढ़ो। जैसे ही केस बेस्ड क्वेश्चन देखो, अपना पहला क्वेश्चन पढ़ो। कहता है what is the degree of the polynomial. हमने कहा डिग्री का मतलब होता है maximum power of variable of polynomial, maximum power of variable in the polynomial. अब पॉलिनोमियल कहाँ है? हमने कहा पॉलिनोमियल तो ऊपर ही मिलेगा, कहाँ है? देखो पॉलिनोमियल इन लाइनों में, क्या इंग्लिश के वर्ड्स में पॉलिनोमियल मिलेगा? नहीं ना, ये लिखा हुआ पॉलिनोमियल देखो, five t square minus two t plus one. तो डिग्री मतलब इसमें वेरिएबल कौन है? टी, उसकी मैक्सिमम पावर कितनी है? टू। तो degree of this polynomial is two. तो आपने एक कॉन्सेप्ट भी रिवाइज कर लिया कि डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल क्या होता है, maximum power of variable in the polynomial is degree of the polynomial. आओ क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। कहता है find the value of PT. हमने कहा ठीक है, when t is equal to two. अब कुछ नहीं करना, जहां जहां पॉलिनोमियल में टी है वहां वहां टू डाल दो। और देखो बेटा, अब आपको केस बेस्ड क्वेश्चन आया, कोशिश करो जल्दी से जल्दी सॉल्व करने की। आप मन में कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है अगर आपका मन इतना मजबूत है, और मन उसका मजबूत होता है जो ध्यान और योग करता है। हालांकि 14 इयर्स में ये बात करनी तो बहुत अजीब सी है कि सर क्या सिखा रहे हो सर, स्पिरिचुअलिज्म तो लेट सिक्सटीज सेवेंटीज का पार्ट है। तो नहीं यार, ऐसा नहीं है। ध्यान और योग के बारे में बात विस्तार से फिर करेंगे, मगर फिलहाल आ जाते हैं आपके मन के ऊपर। तो मन में करने की कोशिश करो। अगर मैं t के t की जगह टू डालता हूं तो टू का square is four and four into five is twenty, twenty लिख दो, minus two into t, t की जगह two, two into two four, minus four plus one, और twenty minus four is sixteen plus one is seventeen, और सेवनटीन आपका सही आंसर। और ये रहा आपका सी पार्ट। टीचर को करके दिखाना जरूर, मैं फटाफट कर रहा हूं ताकि वीडियो जल्दी से जल्दी खत्म हो, आपको फटाफट से कॉन्सेप्ट समझ में आए और हम आगे बढ़ते जाएं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर देखो अगला, कहता है कि above polynomial is classified as dash on the basis of number of terms. अब ध्यान से देखो, देखो बेटा, मोनोमियल, मोनोमियल का मतलब होता है एक ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें एक टर्म हो। मैंने कहा सर एक टर्म का पॉलिनोमियल ही नहीं होता। मैंने कहा होता है ना, फाइव एक पॉलिनोमियल है, मगर इसको हम कहते हैं कांस्टेंट पॉलिनोमियल, किस, क्योंकि इसमें वेरिएबल नहीं है। तो क्या इस पॉलिनोमियल में एक टर्म है? नहीं।
टर्म्स कैसे ढूंढते हैं? प्लस के इधर प्लस के उधर, माइनस के इधर माइनस के उधर, टर्म्स होती हैं। तो यहाँ पर कितने टर्म है? एक, दो, तीन। एक टर्म वाले को मोनोमियल, दो टर्म वाले को बाइनोमियल और तीन टर्म वाले को ट्राइनोमियल। और लीनियर पॉलिनोमियल वो पॉलिनोमियल होता है जिसमें वेरिएबल की मैक्सिमम पावर वन होती है। तो कितना मजा आया पहला क्वेश्चन सीखने में। और चलते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन पे। होप आपको अच्छा लगा और आसान लग रही होगी वीडियो, और सच में इस वीडियो को पूरा देखना, आपको बहुत मजा आएगा। और अच्छे अच्छे ट्रिकी ट्रिकी क्वेश्चन हम आगे लेके आए हैं आपके लिए। चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू पे। तो moving on to question number two, आओ देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू में क्या पूछा है। जैसा कि मेरी एक आदत है, मैं तो चाहता हूं आप भी वो आदत बना लो, ऊपर सब मत पढ़ो बेटा, टाइम वेस्ट होगा। और आपको देखो बात केस स्टडी की मैथ्स के टर्म्स में बहुत डिफरेंट होती है। मैं चाहता हूं कि आप सबसे पहले पहला क्वेश्चन पढ़ो। अगर आपको पहले क्वेश्चन में कोई इंफॉर्मेशन कम लगे तो वो इंफॉर्मेशन ढूंढने के लिए ऊपर जाओ, ऊपर से नीचे मत आओ, नीचे से ऊपर जाओ। और जिंदगी का रूल भी यही है, हम धीरे धीरे नीचे से ऊपर ही जाते हैं, और ऊपर से नीचे कौन आता है यार। तो मैं तो ऊपर कभी जाता ही नहीं हूँ। हमेशा क्वेश्चन नंबर वन की तरफ बढ़ो आगे और चीजें बहुत सिंपल नजर आएंगी आपको। सॉल्यूशन शुरू करते हैं, आंसर नंबर वन, सॉल्यूशन शुरू करते हैं। तो सबसे पहले पार्ट का आंसर देखते हैं क्या होगा। कहता the polynomial of the type a x square plus b x plus c where a is not equal to zero is called. अरे इतना सिंपल क्वेश्चन। अरे वो कह रहा है कि एक ऐसा पॉलिनोमियल है आपके सामने जिसमें वेरिएबल की मैक्सिमम पावर टू है। अरे वेरिएबल की मैक्सिमम पावर टू, वेरिएबल की maximum power two, quadratic polynomial. तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ? Quadratic polynomial. आपने कहा सर सच में इतने आसान क्वेश्चन आते हैं? यस, ये सारे आपके स्कूल्स में आए हुए हैं क्वेश्चंस, तभी मैं आपसे पूछ रहा हूँ। और शुरुआत हमेशा आसान से होती है, आपको मेरे पढ़ाने की आदत तो पता ही है, हम बेसिक से शुरू करते हैं और धीरे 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 आगे बढ़ते चले जाते हैं। The value of k, second part, the second part देखते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगर ये केस स्टडी में नहीं आया तो वन मार्क में आएगा, वन मार्क में नहीं आया तो टू मार्क में आएगा, और अगर कहीं नहीं आया तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा। आपने कहा सर ऐसे मत बोलो सर, कैसे पढ़ेंगे फिर। तो मैं ये कह रहा हूँ, मैं इतने दावे के साथ इस क्वेश्चन के ऊपर बेट कर सकता हूँ कि बेटा ये क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन है जो आपके मैक्सिमम 90% स्कूल के एग्जाम्स में पूछा जाता ही जाता है। वैल्यूज चेंज हो जाएंगी क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ maths is all about numbers and we have infinite numbers, तो you can not learn the question, you have to learn the process. तो ऑलवेज फॉलो द प्रोसेस. किसी भी चीज में, पार्ट ऑफ लाइफ की दुनिया में कहीं भी हो आप, हमेशा फॉलो द प्रोसेस, ठीक है।
कहता है फाइंड के, हमने कहा ठीक है, क्यों कैसे करें? कहता है if x minus one is a factor of, x minus one is a factor of, हमने कहा जब भी फैक्टर दिया होता है उस फैक्टर को क्या लेट कर दो, x minus one equal to zero, और x कितना आया वन। अब पॉलिनोमियल में जहां जहां x है वहां वहां वन डाल दो। पॉलिनोमियल मतलब p, और पॉलिनोमियल <clears throat> सॉरी पॉलिनोमियल x की फॉर्म में है, और ये रहा polynomial four x cube minus three x square minus four x plus k, और जहां जहां पॉलिनोमियल में x है वहां वहां वन डाल दो, डाल दो। फोर वन का क्यूब माइनस थ्री वन का square minus four one plus k. आपने कहा सर क्या कर रहे हो आप? मैंने कहा देखते जाओ। वन का cube is one, four into one is four, minus one का square is one, one into three is three, minus three और माइनस फोर प्लस के। इसको देखते हैं ध्यान से। देखो बेटा ये plus four minus four cancel हो गए, माइनस थ्री प्लस के आ गया। आपने कहा सर ये माइनस थ्री प्लस के क्या है? मैंने कहा माइनस थ्री प्लस के रिमाइंडर है, और जब भी कोई किसी का फैक्टर होता है तो रिमाइंडर हमेशा जीरो होता है। Always learn the process. अगर मैंने कहा two is a factor of ten, तो इसका मतलब जब टेन को आप टू से डिवाइड करोगे तो हंड्रेड परसेंट रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो। तो जब आप x माइनस वन को इससे डिवाइड करोगे रिमाइंडर क्या आना चाहिए, जीरो। हम कह रहे हैं रिमाइंडर माइनस थ्री प्लस के, मैं कह रहा हूँ रिमाइंडर जीरो, लड़ाई हो गई। हमने कहा लड़ो मत यार, ये लो माइनस थ्री के, therefore minus three plus k is equal to zero, और के क्या आ गया थ्री। कितना आसान है, कितना आसान है। आपने कहा सर थर्ड पार्ट पे चलते हैं, जल्दी से जल्दी से वीडियो को खत्म करना है। पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरे पे आ जाते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन है, number of zeros of the polynomial. देखो ये एक पॉलिनोमियल है आपके पास, x square plus four x plus two, ठीक, ये आपके पास एक पॉलिनोमियल है। इस पॉलिनोमियल को ध्यान से देखो, इसमें जो वेरिएबल है, कौन है वेरिएबल, x, उसकी मैक्सिमम पावर कितनी है, टू। तो ये कौन सा पॉलिनोमियल हुआ, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हुआ। तो पॉलिनोमियल में वेरिएबल की जितनी पावर होगी उसके उतने ही जीरोस होंगे। कहते हैं number of zeros of the polynomial are two. याद रखना, अभी उसने बोला नहीं है जीरोस निकालो, अगर वो बोलता जीरोस निकालो तो हम स्प्लिटिंग द मिडल टर्म करते। तो थर्ड क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ, थर्ड क्वेश्चन का आंसर मैं यहां लिख रहा हूं, number of zeros will be, it will have two zeros. तो चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री पे और देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री हमें क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आओ देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री में पहला क्वेश्चन कहता है वो, if x is equal to hundred Then find the money invested. हमने कहा x is equal to 100, find the money invested. ओ ऊपर जाना पड़ेगा यार, अब जाना पड़ेगा, नीचे से ऊपर जाना पड़ेगा। तो आओ जरा देखते हैं, x is 100, तो यहाँ पर पॉलिनोमियल कहाँ है? पॉलिनोमियल ये रहा। तो कहता है अगर x 100 है तो आपने कहा सर समझ गया, पॉलिनोमियल में x की जगह 100 डाल दो, कितनी सिंपल सी बात है। तो आओ जरा सोल्यूशन शुरू करते हैं, सोल्यूशन शुरू करते हैं। सोल्यूशन नंबर 1, तो पॉलिनोमियल में जहां जहां x है वहां वहां 100 डाल दो। तो ये क्या हुआ, 4 इंटू हंड्रेड का square plus twelve into x मतलब 100 और प्लस 5, तो ये कितना आ गया, 4 इंटू हंड्रेड का स्क्वायर is 10,000, तो 4 और 4 जीरोस मतलब 40,000 plus 12 into hundred is 1200 plus 5। अब इनको प्लस करना है, कभी भी आपको बड़े बड़े नंबर्स को प्लस करना हो हमेशा उसको लास्ट दो को प्लस पहले किया करो। तो 1 2 3 4 जीरोस प्लस 1 2, एक जीरो की जगह 5 ले लेगा और ये 4 नंबर इन 4 जीरोस की जगह ले लेंगे। कुछ डरने घबराने की बात नहीं होती, हमेशा थोड़ी से कॉन्सेप्ट लगाना होता है, मैथ्स का रूल है। तो आपने कहा 1205, तो 41,205 is your final answer. Second part में चलते हैं, what is the degree of the polynomial? Degree of the polynomial is maximum power of variable in the polynomial and degree is 2. Third part पे आ जाते हैं, थर्ड पार्ट पे जाते हैं। कहता है find the shares invested by Preeti and Nandini separately. आओ ऊपर देखते हैं, क्वेश्चन को दोबारा पढ़ते हैं। Preeti and Nandini started a new business under EMC business blaster. The investment made by both of the partners is represented by the polynomial. अब पॉलिनोमियल दोनों की इन्वेस्टमेंट एक पॉलिनोमियल है, अब अलग-अलग इन्वेस्टमेंट कैसे होगी? मतलब इस पॉलिनोमियल के अलग-अलग हिस्से करने हैं, मतलब इस पॉलिनोमियल को ब्रैकेट्स में डिवाइड करना है, मतलब इस पॉलिनोमियल को फैक्टराइज करना है, और पॉलिनोमियल में वेरिएबल के ऊपर मतलब पूरे पॉलिनोमियल में एक ही स्क्वायर है, मतलब ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, और क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को फैक्टराइज करने का हमारे पास इस दुनिया में एक ही रास्ता है, that is splitting the middle term, class 9th के बेसिस पे। तो स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म कर दो, तो four x square plus twelve x plus five. अब स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म में पहला नंबर 4 और आखिरी नंबर 5, 4 इंटू फाइव क्या चाहिए, 20, 20 चाहिए मल्टीप्लाई करके, और बीच में क्या है 12, प्लस करके 12 चाहिए। कितना आसान है, 10 और 2 नंबर हो गए, 10 और 2 नंबर हो गए, तो फोर एक्स स्क्वायर और ट्वेल्व एक्स को तोड़ दो दो नंबर्स में, ten x plus two x plus five.
अब फोर एक्स स्क्वायर और ten x square, ten x में से टू एक्स कॉमन आ सकता है और ये आ गया टू एक्स प्लस फाइव। और यहाँ पर कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा तो वन कॉमन आएगा, जब कुछ कॉमन नहीं आता तो वन कॉमन आता है, मगर सेम साइन कॉपी कर लिया करो, ये साइन भूल जाते हो आप, प्लस वन। अब ये दो ब्रैकेट आ गई, टू एक्स प्लस फाइव एक ब्रैकेट और दूसरी bracket two x plus one. तो देयरफॉर नंदिनी एंड प्रीति के शेयर सेपरेटली हो गए, प्रीति के हो गए two x plus five, Nandini के हो गए टू एक्स प्लस वन, और ये आपका फाइनल आंसर है। अगर मैं और का क्वेश्चन देखूं, आप ये भी कर सकते थे, नीचे वाला भी कर सकते थे। नीचे वाले में क्या है, P ten minus P zero, बड़ा आसान है। पहले पॉलिनोमियल में एक्स की जगह टेन डालो, पी टेन आ जाएगा, फिर पॉलिनोमियल में एक्स की जगह जीरो डालो, पी जीरो आ जाएगा, और जो दो आंसर आएंगे उनको सब्ट्रैक्ट कर दो और आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दे दो। मगर याद रखना, अपने आप से या मेरे से धोखा मत करना। कमेंट में एक आंसर दोगे मुझे भी पता चलेगा आप वीडियो देखी है आपने, आपको समझ आई चीज़ें और आप उनको सॉल्व भी कर रहे हो। तो जल्दी से मुझे इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट कर दो। हम चलते हैं जल्दी से अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर पे, और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर हमें क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर फोर एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इतना बड़ा पैराग्राफ आप सबके सामने, मगर फिलहाल हम क्वेश्चन को रीड करने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट पार्ट हमें कहता है write the polynomial representing the area of rectangular sheet. अब रेक्टेंगुलर शीट है हमारे पास एक, और इसका एरिया, मतलब हमें इसका एरिया निकालना है, representing the area of rectangular sheet. और एरिया निकालने के लिए रेक्टेंगल का हमें चाहिए लेंथ और ब्रेथ। तो हम पूरे क्वेश्चन में जल्दी से देखते हैं लेंथ और ब्रेथ कहाँ है। थर्टी परसेंट लेंथ नहीं हो सकती, नीचे आओ इतनी बड़ी स्क्वायर माइल्स ऑफ फॉरेस्ट, ये भी लेंथ नहीं हो सकती, सेवनटीन परसेंट नहीं है, फिफ्टी ईयर्स नहीं है, आगे चलो आगे चलो आगे चलो, अरे आ गई length A B is x plus three, length दी हुई है एक्स प्लस थ्री और ब्रेथ दी हुई है एक्स माइनस वन, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके हमारा आएगा आंसर जो कि होगा हमारा पॉलिनोमियल। तो जल्दी से चलते हैं अपने आंसर नंबर वन पे। सॉल्यूशन में पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन का answer, the polynomial is, the polynomial is, तो area, area of rectangle is x minus one into x plus three. देख लो, ये आपकी लेंथ, ये आपकी लेंथ, ये आपकी ब्रेथ। आपने कहा सर ये पॉलिनोमियल थोड़ी है, मैंने कहा बिल्कुल भी नहीं है। इनको, इनकी ब्रैकेट ओपन करो, मल्टीप्लाई करो, x को x से करा तो इतना आया x स्क्वायर। देखो जब दो ब्रैकेट खुलती हैं तो पहले x की बारी आती है, x x से होगा, फिर x थ्री से होगा, और फिर माइनस वन एक्स से होगा, और फिर माइनस वन थ्री से होगा। ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी थी जो आपने क्लास एट में सीखी है। अब आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई करना सीखो, एरोज मत लगाना, आप छोटे बच्चे काउंट हो गए, आप छोटे बच्चे नहीं हो, आप बड़े हो चुके हो। X into x is x square, x plus three is three x, और minus one into x is minus x, और minus one into three is minus three. और ये भी पॉलिनोमियल अभी भी नहीं आया क्योंकि यहाँ पर हम एक्स स्क्वायर की जगह तो एक्स स्क्वायर लिखेंगे, मगर थ्री एक्स माइनस एक्स हो गया टू एक्स और माइनस थ्री, ये रहा आपका पॉलिनोमियल। तो आज चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। कहता है classify the polynomial representing the area on the basis of degree.
डिग्री क्या है? आंसर नंबर टू यही लिख देता हूं, answer number two, answer number two, degree of the polynomial क्या है? डिग्री इज, बता दो जल्दी से, डिग्री इज टू। वेरिएबल की मैक्सिमम पावर कितनी है? टू, तो डिग्री इज टू। और number of terms of the polynomial, कितनी नंबर ऑफ टर्म्स है पॉलिनोमियल में? Number of terms are three, therefore it is a trinomial. तो यहां पर हमारे कुछ कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हुए और जल्दी से चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। कहता है verify whether x is equal to minus three and x is equal to minus one are zeros of the polynomial और not. X is equal to minus three, ध्यान से सुनते हैं। आंसर नंबर थ्री की बात कर रहा हूं अगर मैं, तो x is equal to minus three दिया हुआ है आपको, तो पॉलिनोमियल में x की जगह माइनस थ्री डाल दो, डाल दो, देखो क्या होता है। देखो माइनस थ्री का square plus two into minus three और माइनस थ्री, माइनस थ्री का स्क्वायर होता है, माइनस का स्क्वायर होता है प्लस थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, प्लस माइनस हुआ माइनस सिक्स और माइनस थ्री, और ये आ गया नाइन माइनस नाइन और आ गया जीरो। क्योंकि रिमाइंडर जीरो आ गया इसीलिए minus three is a zero, yes is a zero of polynomial p x. अब किसको चेक करना है, किसको चेक करना है? माइनस वन को। माइनस वन को आप चेक कर दो, प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी। पॉलिनोमियल में x की जगह माइनस वन डालो और देखो अगर रिमाइंडर जीरो आ गया तो वो जीरो है, अगर नहीं आया तो वो जीरो नहीं है। चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव एक डिफरेंट क्वेश्चन, आओ जरा क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन में हमसे पहला पूछता है what is the side of the square field. Square field को जरा ध्यान से देखो, ये आपकी एक स्क्वायर फील्ड है जिसमें आपके अंदर एक पॉलिनोमियल लिखा हुआ है nine x square plus twelve x plus four. कहता है Raja Ram owns a square field having an area. तो यहां पर सॉल्यूशन वन शुरू करते हैं। कितनी सिंपल सी बात है कि आपको एरिया दिया हुआ है स्क्वायर का और आपको स्क्वायर की साइड निकालनी है, ठीक है। तो साइड क्या होगी? स्क्वायर की साइड होगी, अरे स्क्वायर की तो सारी साइड सेम होती है। तो हमारे जो पॉलिनोमियल दिया हुआ है nine x square plus twelve x plus four, हमें इसका क्या करना होगा कि हमारे पास स्क्वायर की साइड आ जाए। कॉमन सेंस यूज करो। तो आपने कहा सर ये तो ये ये कैसे आया, ये कैसे आया? ये जो भी साइड थी, जो भी साइड होगी, जैसे साइड अगर स्क्वायर की फाइव है तो फाइव का स्क्वायर करने पर स्क्वायर का क्या आ जाता है? एरिया। अगर स्क्वायर की साइड सेवन है तो सेवन का स्क्वायर करने पर क्या आएगा? फोर्टी नाइन क्या होगा इसका एरिया। अगर side of square x plus one है तो उसका स्क्वायर करने पर क्या आएगा? एरिया। तो जरूर किसी साइड का स्क्वायर करने पर एरिया आया होगा ये।
तो वो साइड क्या थी, यही वो मांग रहा है आप। तो आपने कहा सर सिंपल है, इसकी स्प्लिटिंग मिडिल टर्म कर दो, नाइन इंटू फोर मल्टीप्लाई करके चाहिए थर्टी सिक्स और प्लस करके चाहिए ट्वेल्व। मेरी एक बहुत अच्छी वीडियो है बेसिक मैथ सीरीज की, क्योंकि मैं चाहता हूँ हमारे देश का हर बच्चे को मैथ्स आ जाए, इसलिए मैंने बेसिक मैथ्स की एक सीरीज शुरू की है। अगर आप हमारी Playlist में जाओगे तो उसमें मिडिल टर्म स्प्लिट का एक बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत बड़ी वीडियो है। अगर आप उसको देख लेते हो तो आपको स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म कभी आपको हमेशा के लिए आ जाएगी, आप कभी नहीं भूलोगे उसको। तो एक बार आप जाके देख लो। देखो जिंदगी में कोई भी चेंज अगर अपने अंदर लाना है तो उस चेंज को लाने के लिए आपको टाइम देना पड़ेगा। अभी मैं एक देख रहा था, एक बच्चा फुटबॉल लाया और फुटबॉल घुमाई उसने एक, एक फिंगर पे। तो मैंने कहा यार ये तो बहुत इंटरेस्टिंग है यार। कहता सर ये एक तो बहुत कॉमन है, बहुत आसान है। मैंने भी घुमा के देखी, मेरे से नहीं, मेरे से नहीं हुई पहली बारी में, दूसरी बारी में नहीं होती। मैंने कैसे किया? कहता सर करते रहो, कहता सर करते रहो, करते करते सर आ जाएगा, मगर करते रहो। कितना बड़ा लेसन दे गया देखो वो आप सबको। सर मैथ्स नहीं, करते रहो, रोज दो क्वेश्चन मिडिल टर्म स्प्लिट के कर दो, रोज एक क्वेश्चन मिडिल टर्म स्प्लिट के करते कर दो, करते रहो, आ जाएगा। तो ये हर चीज में अप्लाई होता है। तो चलो एनीवेज आप सबको अपनी चिंता होनी चाहिए खुद की। तो मल्टीप्लाई करके थर्टी सिक्स, अरे six into six thirty six और सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व नंबर मिल गए। तो nine x square plus twelve x को मैंने लिख दिया six x plus six x plus four, और यहां से मैंने थ्री एक्स कॉमन लिया, थ्री एक्स कॉमन तो बचा थ्री एक्स प्लस टू, और यहां से सिक्स और फोर में से टू कॉमन आ सकता है, बचा थ्री एक्स प्लस टू, और यहां पर मेरे पास आ गया three x plus two into three x plus two. अब थ्री एक्स प्लस टू हो गई क्या, स्क्वायर की side, three x plus two. तो ये स्क्वायर की सारी side three x plus two हो गई। Therefore side of sides of square are, sides of square are, जो चीज पूछी है वो लाइन जरूर लिखो, थ्री एक्स प्लस टू मतलब सारी साइड स्क्वायर की क्या हो गई थ्री एक्स प्लस टू, क्योंकि all sides of squares are equal. कहते what is the type of given polynomial? Given polynomial कैसा है बताओ, जो गिवन पॉलिनोमियल कैसा है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। Answer is quadratic polynomial. The given polynomial is quadratic polynomial लिख सकते हो आप, ठीक है। If side of the square is 14 metres, हमने कहा अच्छा क्वेश्चन, सॉल्यूशन नंबर थ्री। कहते हैं स्क्वायर की साइड 14 है, हम कह रहे हैं नहीं स्क्वायर की साइड थ्री एक्स प्लस टू है। झगड़ा हो गया, एक दूसरे के कॉलर पकड़ लिए। एक बंदा आया कहता क्यों लड़ रहे हो यार, लड़ाई से कोई समाधान थोड़ी होता है। इस उम्र में सबसे ज्यादा सीखने की जरूरत है। मैं देखता हूँ स्कूल के बाहर छोटी छोटी बातों पे इतनी लंबी लंबी लड़ाइयाँ कर रहे हो, कोई फायदा नहीं है सर। अपनी ईगो को साइड रखो और कॉमन सेंस और लॉजिक को यूज करो। किसी को हर्ट करने से आपका कोई फायदा नहीं होने वाला, बल्कि आपका नुकसान होने वाला है। तो ये बातें स्पिरिचुअलिज्म की हैं, धीरे धीरे बड़े हो गए तो आपको समझ में आएंगी। अगर मेरी बात मान सकते हो तो मान लो, फिर कभी इसके ऊपर बात करेंगे। मगर बात यह है कि three x plus two side है, वो कह रहा है साइड फोर्टीन है। तो झगड़ा कब नहीं होता? जब हम दोनों की बात मान ली जाए। और कब होता है? जब कोई कहे नहीं मैं ही सही हूँ, नहीं मैं सही हूँ, तू गलत है, गलत, दोनों सही है, ये भी सही है, हम भी सही है, थ्री एक्स प्लस टू, वो भी सही है फोर्टीन। हम कह रहे हैं ठीक है यार, गले लगा लो एक दूसरे को यार, क्या फर्क पड़ता है यार, इंसान है, इंसान के काम नहीं आएगा तो किसके आएगा, लड़ाई करने का क्या फायदा, गले लगा लिया हमने, हमने कहा तू भी सही मैं भी सही, लो एक्स निकाल लो, जो चीज निकालनी है उसको अकेला छोड़ दो, तो थ्री एक्स प्लस टू उधर जाके माइनस हुआ, fourteen minus two, three x is equal to twelve, और एक्स थ्री मल्टीप्लाई में नीचे जाके डिवाइड हुआ फोर, एक्स इज फोर, ये आपका फाइनल आंसर। कितना आसान। यहीं पे हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव खत्म होता है और चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्योंकि पांच क्वेश्चन और पेंडिंग है और बहुत शानदार वीडियो चल रही है, आगे देखते हैं क्या होता है। आप सबके सामने question number six. Question number six में पहला पार्ट वो कहता है expand two x minus three y का होल क्यूब। पर पढ़ने की क्या जरूरत है, ये तो एक आइडेंटिटी है। अब जरा इस आइडेंटिटी को समझते हैं, इस आइडेंटिटी को समझते हैं, आइडेंटिटी को आपको आना चाहिए। देखो a minus b whole cube क्या होता है, a minus b whole cube होता है a cube minus three a square b plus three a b square और माइनस बी क्यूब। पहला प्लस का साइन, दूसरा माइनस, फिर प्लस, फिर तीसरा माइनस। हमें क्या पूछा उसने, two x minus three y, तो हमें बताना है two x minus three y का होल क्यूब क्या होगा। सॉल्यूशन वन, पहले पार्ट का सॉल्यूशन शुरू करते हैं। तो ये होगा पहले का क्यूब, टू एक्स का क्यूब माइनस थ्री ए का स्क्वायर मतलब टू एक्स का स्क्वायर, यहाँ पर ए टू एक्स है, बी थ्री वाई है, तो टू एक्स का square into b is three y plus three a is two x into b का स्क्वायर इज थ्री वाई का स्क्वायर और माइनस बी का क्यूब इज थ्री वाई का होल क्यूब। कितना आसान है। अब टू का क्यूब इज एट और एक्स का cube is x cube minus two का स्क्वायर। अब ध्यान से समझो इस बात को, ये छोटी सी बात है बेटा। इन सबको मल्टीप्लाई करने के लिए पहले नंबरों का स्क्वायर करो। टू का square four, four into three twelve, twelve into three thirty six और एक्स का स्क्वायर और वाई क्योंकि एक्स के ऊपर स्क्वायर है, प्लस यहाँ पे देखो थ्री का square is nine, nine into two is eighteen, eighteen into three is fifty four, x y square और माइनस ट्वेंटी सेवन वाई क्यूब। पहले पार्ट का आंसर आपका क्लियर, डन। कहता दी पॉलिनोमियल इज कॉल्ड, फिर वही बात, दी पॉलिनोमियल इज कॉल्ड, फिर वही बात। देखो सेम क्वेश्चन कितनी जगह रिपीट हो रहा है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल।
लिख देना आप। कहता है if x minus two is a factor of then find the value of a. देखा तो आपने कहा थर्ड पार्ट, जल्दी से थर्ड पार्ट देखते हैं। सबसे पहला काम क्या करेंगे, x minus two को जीरो के बराबर रख दो। मेरे से पहले क्वेश्चन करो बेटा, जल्दी से मेरे से पहले सॉल्व कर दो। तो x कितना आया टू, पॉलिनोमियल में x की जगह टू डाल दो, डाल दो। टू का cube minus two a, two का स्क्वायर प्लस सिक्सटीन, कितना आया eight minus two into two four, देखो two into two four, four into two eight, eight a plus sixteen, eight a. अब ये एट ए माइनस का है, एट तो प्लस का है, eight plus sixteen is twenty four minus eight a. अब जो भी आपका रिमाइंडर आया उसको आपको किसके बराबर रखना है, जीरो के। क्यों? Therefore twenty four minus eight a is equal to zero. और अब माइनस एट ए को उधर ले जाओ, twenty four is equal to eight a, minus eight a उधर जाके प्लस हो गया, नेगेटिविटी को अपने आप से दूर रखा करो, उसको पॉजिटिव कर दो, और एट मल्टीप्लाई में नीचे आके डिवाइड हो गया और थ्री आ गया आपका ए। अब कई बच्चे सोच रहे होंगे सर ट्वेंटी फोर को भी तो उधर लेके जा सकते थे, लेके जा सकते थे, मगर फिर माइनस से माइनस कट करना पड़ता, एक ही बात है। और का क्वेश्चन देखो, कहता है इस, इसका आंसर निकालो, x minus two का whole square minus x plus two का होल स्क्वायर, और वाला पार्ट कर रहा हूं, x minus two का whole square plus x plus two का whole square, a minus b whole square क्या होता है, a square plus b square minus two into a into b, कितना आसान है। और plus a plus b whole square, a square plus b square, minus का साइन तो नहीं है बीच में, बीच में माइनस का साइन है, ओह तो ये बीच में माइनस है, तो माइनस मतलब चोर, मतलब ब्रैकेट लगाओ, बड़ी bracket, x square plus two का square plus two into x into two, और ये ब्रैकेट बंद। अब यहां पर क्या आया, ये आ गया x square plus four minus four x, minus bracket को सॉल्व करो, x square plus four plus four x. अब ब्रैकेट ओपन कर दो, तो पहले ब्रैकेट सॉल्व की फिर ब्रैकेट ओपन कर दी, minus four x minus x square minus four minus four x. अब ध्यान से देखो, प्लस का एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर गया, प्लस फोर माइनस फोर गया, और minus four x minus four x answer is minus eight x. ये आपका आंसर आ गया, कुछ भी मुश्किल नहीं होता। और चलते जल्दी से सेवन्थ क्वेश्चन पे और इस वीडियो को एंड करते हैं। Seventh eight nine tenth. Question number seven को जब आप देखोगे तो वो आइडेंटिटी बेस्ड क्वेश्चन है। देखो क्वेश्चन में सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है, the side of a square is this, what is its area. अब साइड ये है तो एरिया क्या होगा इसका होल स्क्वायर, तो two x plus three y minus four z का होल स्क्वायर करने के लिए हमें आइडेंटिटी यूज करनी होगी। Two x plus three y minus four z का होल स्क्वायर क्या होगा, उसके लिए आइडेंटिटी आपके सामने मैंने ऊपर लिखी है, a plus b plus c का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus c square, minus नहीं, याद रखना इसमें कोई माइनस का साइन नहीं होता। Plus two a b combination बनाओ, ए बी बी सी और ए सी, तो two x plus three y plus four z होना चाहिए था क्योंकि माइनस की कोई आइडेंटिटी एग्जिस्ट नहीं करती। तो आप इसको ऐसे लिखो, two x plus three y plus four z. आपने कहा सर माइनस कहाँ गया, मैंने कहा माइनस कौन लेके आया है, आपने कहा फोर जेड, मैंने कहा उसको बोल अपना माइनस अपने पास रख भाई, मुझे नहीं चाहिए। तो हमने प्लस लिखा, फोर जेड का माइनस फोर जेड को वापस दे दिया। अब यहाँ पर ए कौन है टू एक्स, बी कौन है थ्री वाई, मगर सी कौन है माइनस फोर जेड। तो आपको जब भी आइडेंटिटी खोलनी है तो क्या करना है, पहले का स्क्वायर टू एक्स का स्क्वायर प्लस दूसरे का स्क्वायर मतलब थ्री वाई का स्क्वायर बी का स्क्वायर प्लस तीसरे मतलब सी का स्क्वायर, सी है माइनस फोर जेड का स्क्वायर और प्लस टू इंटू पहला two x into three y दूसरा, पहला दूसरा दूसरा तीसरा पहला तीसरा, प्लस टू इंटू दूसरा थ्री वाई इंटू तीसरा माइनस फोर जेड और प्लस टू इंटू पहला combination last combination two x into minus four z. अब यहाँ देखो ध्यान से, ये क्या हुआ, टू का स्क्वायर हुआ फोर, एक्स का स्क्वायर हुआ x square plus nine y square plus sixteen z square और plus two into two four into three twelve plus twelve x y plus two into three six, six into minus four is minus twenty four. अब देखो इसको करते कैसे हैं, पहले प्लस और माइनस में से डिसाइड करो क्या आएगा, माइनस आएगा, फिर नंबर डिसाइड करो two into three, two into three six into four twenty four और वाई और जेड, फिर वेरिएबल डिसाइड करो वाई और जेड, ठीक है डन। फिर आप साइन डिसाइड करो, प्लस या माइनस में से क्या आएगा, minus, two into two four, four into four into four sixteen और साथ में क्या आएगा एक्स और जेड। तो इधर देख लेते हैं, देखो ये आंसर कहाँ मैच करता है, माइनस ट्वेंटी फोर और माइनस सिक्सटीन।
और ये रहा वो आंसर पहला। दूसरा गलत है क्योंकि बेटा प्लस का स्क्वायर मतलब माइनस का स्क्वायर प्लस होता है, तो यहाँ पर इन्होंने माइनस लिख दिया, यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, ये आपका गलत आंसर है। Side of Rubik cube is marked as x minus two y. अरे रूबिक क्यूब, क्यूब का वॉल्यूम क्या होगा? इसका होल क्यूब, क्यूब का वॉल्यूम होता है ए क्यूब, साइड क्यूब। अब साइड क्या है? एक्स माइनस टू वाई, तो एक्स माइनस टू वाई का होल क्यूब। अरे अपने आप करो यार, लास्ट क्वेश्चन में अभी हमने सॉल्व किया, a plus a minus b whole cube क्या होता है? A cube minus three a square b plus three a b square minus b cube. अपने आप do yourself, self question करना है आपने। अब थर्ड पार्ट में आ जाओ जल्दी से। थर्ड पार्ट में क्वेश्चन कहता है eight x cube minus twenty seven y cube की डायमेंशंस क्या होंगी? एट एक्स क्यूब, यहाँ पे मैंने आंसर लिखा eight x cube minus twenty seven y cube. अब ध्यान से मेरी बात को समझो। पहली बात तो ये आइडेंटिटी कौन सी है? ये identity a minus b whole cube नहीं है, ये आइडेंटिटी है a cube minus b cube. चाहे identity a cube minus b cube हो या a cube plus b cube हो, आंसर दो ब्रैकेट होता है। A cube plus b cube में दो ब्रैकेट, पहली ब्रैकेट हमेशा सेम होती है, a plus b, a cube minus b cube में पहली ब्रैकेट ए माइनस बी, ठीक है, पहली ब्रैकेट समझ में आ गई सबको। दूसरी ब्रैकेट में क्या आता है? A square minus a b plus b square, कितना आसान है। ऐसे ही a square plus a b plus b square, कितना आसान है। तो ये हो गया, इसको पहले क्वेश्चन को ठीक करो, ये हो गया टू एक्स का क्यूब माइनस थ्री वाई का cube, a cube minus b cube, और a cube minus b cube is a minus b, सबसे पहले two x minus three y, और एक ही बार माइनस का साइन आता है। देखो पूरी आइडेंटिटी में एक बार माइनस का साइन आता है, याद रखना। यहाँ पर माइनस था तो यहाँ माइनस आ गया तो कोई माइनस नहीं आया। यहाँ पर ये सेम थे, ए प्लस बी था तो ए प्लस बी आया, यहाँ पर माइनस लाना था तो यहाँ माइनस आया ए बी के पास, बस। और याद रखना टू ए बी नहीं होता, ए बी होता है। और दूसरी ब्रैकेट में क्या आया, ए का स्क्वायर टू एक्स का स्क्वायर। देखो पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाता है करीब करीब आपका केस बेस्ड क्वेश्चन की वीडियो देखने के बाद। इसीलिए हमारी पूरी सीरीज है, आप पूरी सीरीज को फॉलो करके हर चैप्टर के केस बेस्ड क्वेश्चंस को तैयार कर सकते हो अपने मिड टर्म और फाइनल टर्म एग्जाम्स के लिए। और यही क्वेश्चंस के आसपास के क्वेश्चंस आपको आते हुए वहां पर मिलेंगे। और आकर फिर thank you लिख देना। पहले का स्क्वायर माइनस पहला, माइनस आ चुका है सर, प्लस इंटू दूसरा और प्लस दूसरे का स्क्वायर, थ्री वाई का स्क्वायर। अभी ये आपका फाइनल आंसर नहीं है क्योंकि पहली ब्रैकेट तो यही रहेगी two x minus three y, मगर दूसरी ब्रैकेट को आप सॉल्व कर सकते हो। यह हुआ फोर एक्स का square plus two into three six x y और प्लस नाइन वाई स्क्वायर। अब आ जाते हैं अपने लास्ट पार्ट पर।
तो ये रहा आपका आंसर। एक बार माइनस का साइन आया, फिर सारे प्लस आ गए, दो ब्रैकेट आंसर होगा, ये माइनस नहीं, माइनस माइनस होगा, दो माइनस नहीं हो सकते। एक बार माइनस आ गया तो सारे प्लस होंगे, एक बार माइनस आ गया और बाकी सारे प्लस, बिल्कुल ठीक, बी पार्ट आपका सही आंसर। ठीक है, कहता है dimension of each object is expressed in a polynomial. कहता है बताओ इनमें से कौन सा एक पॉलिनोमियल है। ये एक पॉलिनोमियल नहीं हो सकता क्योंकि इसमें x के ऊपर पावर रूट है, रूट मतलब वन बाय टू और x नीचे है, नीचे आके ऊपर जाएगा तो पावर क्या हो जाएगी, नेगेटिव। नेगेटिव पावर वाले और फ्रैक्शन पावर वाले पॉलिनोमियल्स नहीं होते। इसमें आ जाओ, यहाँ पर x की पावर वन है, ऊपर जाएगा x की पावर माइनस वन हो जाएगी, पावर नेगेटिव हो गई, पॉलिनोमियल नहीं हो सकता। यहाँ पर भी पावर नेगेटिव हो जाएगी, मगर यहाँ पर जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो x का स्क्वायर आएगा और पावर एक होल नंबर में आएगी, तो ये हो सकता है आपका आंसर। तो ये रहा आपके सामने सेवेंथ क्वेश्चन, एक बहुत अच्छा क्वेश्चन हमने डिस्कस किया, काफी सारी आइडेंटिटी सीखी। चलते हैं अपने एट्थ क्वेश्चन, एक बहुत यूनिक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट। आओ जरा क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है? कहता है find the distance travelled by Ravi y is equal to two. तो सॉल्यूशन वन शुरू करते हैं। अब डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय रवि है क्या, देखते हैं। कहता है delivery boy Ravi who travels a distance of P Y दिया हुआ है, पी ऑफ वाई दिया हुआ है आपको कितना, two y cube plus y square minus two y minus one. अब हमें डिस्टेंस ट्रेवल निकालना है y is equal to two पे, तो पॉलिनोमियल में जहां जहां y है वहां वहां टू डाल दो, तो टू, टू का क्यूब प्लस टू का square minus two into two minus one, ये कितना हो गया eight into two sixteen plus four minus four plus one, four से फोर कैंसिल हो गया, सेवनटीन आपका आंसर आ गया। Total distance travelled is seventeen. ठीक है, डन। तो आगे चलते हैं। कहते हैं it is given that speed is equal to distance upon time. हमने कहा ठीक है यार, स्पीड हमें पता है स्पीड डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। अगर स्पीड डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, अगर स्पीड डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है तो फिर टाइम क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड, है ना। तो बस इन बातों का ख्याल रखना है आपको। तो फिर डिस्टेंस क्या होता है? स्पीड इनटू टाइम। ठीक है। कहता है Ravi drives every day with speed, अब रवि की स्पीड दे दी और रवि का डिस्टेंस दे दिया, कहता है रवि का टाइम निकालो। तो हमने कहा speed is equal to distance upon time, तो रवि का time is equal to speed नीचे ले आओ, टाइम ऊपर ले जाओ, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो जो भी रवि का डिस्टेंस है उसको स्पीड से डिवाइड कर दो, इस सॉल्यूशन नंबर टू। अब समझे मेरी बात? तो ये रहा आपका सॉल्यूशन नंबर। और आपने टीचर को बता दिया ma'am speed is equal to distance upon time, तो time is equal to distance upon speed. Let's divide Distance by speed. अब डिवाइड कैसे करते हैं, देखो बड़ा आसान है। टू वाई स्क्वायर और ये टू वाई क्यूब, आपको कमी ढूंढनी है, आपको ये सोचना है मैं टू वाई स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करूं टू वाई क्यूब आ जाए। टू आपको चाहिए, टू आपके पास है, वाई स्क्वायर आपके पास चाहिए, आपके पास वाई स्क्वायर है, आपको वाई क्यूब चाहिए, तो कितने वाई की जरूरत है आपको, एक वाई की। तो बस कितनी सिंपल सी बात है, एक वाई चाहिए आपको, यहाँ पर वाई लिख दो, यहाँ पर वाई लिख दो। अब टू वाई स्क्वायर को वाई से किया, टू वाई क्यूब आ गया, मगर माइनस वाई को वाई से किया तो माइनस वाई स्क्वायर आ गया, और माइनस वन को जब वाई से किया तो माइनस वाई आ गया। अब यहां पर लाइन लगा दी, जैसी लाइन लगाई साइन बदले, माइनस प्लस माइनस, ये कैंसिल हो गए, और y square plus y square हो गया टू वाई स्क्वायर, और ये प्लस का हो गया ना, ये माइनस का था प्लस का हो गया, minus two y plus y हो गए माइनस वाई और माइनस वन। अब बताओ टू वाई स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करूं, टू वाई स्क्वायर आ जाए, किसी से भी नहीं, तो किससे, वन से, प्लस वन से या माइनस वन से, प्लस वन से। तो टू वाई स्क्वायर को प्लस वन से किया, टू वाई स्क्वायर आ गया, माइनस वाई को प्लस वन से किया, माइनस वाई आ गया, माइनस वन को प्लस वन से किया, माइनस वन आ गया, लाइन लगाई, माइनस प्लस प्लस सब कैंसिल हो गए, रिमाइंडर जीरो आ गया और टाइम आ गया आपका आंसर। डिवाइड करने के बाद answer is time, time is equal to y plus one. कितना सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है, तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, मजेदार क्वेश्चन था। थर्ड पार्ट में कहता है find the degree of the sum of P y and g y. P y की डिग्री क्या है, polynomial in terms of y, polynomial in terms of y की डिग्री है थ्री और जी वाई की डिग्री है टू और आंसर आ गया five. Sum of ninth question और फिर टेंथ क्वेश्चन और फिर वीडियो का एंड करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बहुत सारे स्कूल के एग्जाम्स में पूछा जाता है, मिड टर्म और फाइनल टर्म में। आओ क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है Rahul formed a square using four pieces of origami as shown below. Based on the above information, answer the following questions. Write the trinomial which describes the area of square. अब एरिया ऑफ स्क्वायर होता है क्या? साइड स्क्वायर। तो एरिया ऑफ स्क्वायर के लिए स्क्वायर की साइड ढूंढते हैं। देखो इतना पार्ट फाइव है, दिस इज फाइव दिया हुआ है आपको क्वेश्चन में, और इतना पार्ट एक्स है, तो पूरे स्क्वायर का एक साइड कितनी हो गई, फाइव प्लस एक्स। और एरिया क्या होता है स्क्वायर का, साइड स्क्वायर। कितनी सिंपल सी बात है। तो सॉल्यूशन पे चलते हैं, सॉल्यूशन नंबर वन पे के साइड ऑफ द स्क्वायर मतलब ट्राइनोमियल। तो आपको ट्राइनोमियल अगर देना है तो एरिया ऑफ स्क्वायर देना है, तो एरिया ऑफ स्क्वायर होगा आपका, area of square is x plus five का होल स्क्वायर, और ए एक्स, एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus two into a into b. तो ये हो गया x square plus twenty five plus ten x. ये आपका आंसर आ गया। This is a trinomial and this is the answer of part one. Part two पे चलते हैं। कहता है if area of the square is given by this, कहता है अगर आंसर नंबर टू सॉल्यूशन टू, कहता है मैं कह रहा हूं अगर एरिया ऑफ स्क्वायर ये होता तो स्क्वायर की साइड क्या होती। तो, तो आपने कहा x square minus ten x plus twenty five. अच्छा ये होता तो, तो इसकी साइड निकालने के लिए इसको ब्रैकेट में कन्वर्ट करना और इसकी ब्रैकेट बनाने के लिए हमें इसको फैक्टराइज करना और इसको फैक्टराइज करने के लिए हमें करनी होगी splitting the middle term. Multiply करके चाहिए ट्वेंटी फाइव, प्लस करके चाहिए टेन, मगर माइनस टेन, तो नंबर हुए माइनस फाइव और minus five, minus five x minus five x plus twenty five. यहाँ से हमने x कॉमन लिया x माइनस फाइव, और यहाँ से माइनस फाइव कॉमन लिया x माइनस फाइव, और यहाँ पर आपका आंसर आ गया x माइनस फाइव और x माइनस फाइव। तो साइड ऑफ स्क्वायर होगी x minus five. Side of square अगर एरिया ऑफ स्क्वायर ये होगा तो साइड ऑफ स्क्वायर होगी x minus five is your final answer. कहता है if area of square is given by this, find P zero plus P one. कितना आसान है, सॉल्यूशन नंबर थ्री देख लो, यहीं देख लो। बताओ पी ऑफ जीरो क्या होगा, पूरे पॉलिनोमियल में जीरो डाल दो x की जगह, तो जीरो का square minus ten into zero plus twenty five, तो कितना आ गया ट्वेंटी फाइव। अब बताओ पी ऑफ वन कितना होगा, पी ऑफ वन पॉलिनोमियल में वन डाल दो, वन का square plus sorry minus ten into one और प्लस ट्वेंटी फाइव, और ये आ गया one minus ten plus twenty five, जो कि हुआ आपका one minus ten is minus nine and minus nine plus twenty five is minus sixteen नहीं प्लस सिक्सटीन, सिक्सटीन। अब इन दोनों को प्लस करना है, तो इन दोनों को प्लस करके क्या आया, twenty five plus sixteen is forty one is your final answer. चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन पे। अगर मैं क्वेश्चन नंबर टेन की बात करूं तो it is one of the most important question, पूरी वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन है, क्योंकि ये बहुत सारे एग्जाम्स में आपको दिखेगा और एग्जैक्ट सेम वैल्यूज के साथ मिलेगा। तो इस क्वेश्चन को बिल्कुल जाने मत देना, ध्यान से समझना। देखो बहुत आसान सी बात है। क्वेश्चन कहता है the glass portion of a window has a length to width ratio. Question को हमें ऊपर से पढ़ना पड़ेगा, नीचे से कोई फायदा नहीं है क्योंकि नीचे कोई इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं है, सारी इंफॉर्मेशन ऊपर है। अब इस क्वेश्चन में पहले हमने नीचे क्वेश्चन पढ़ा बट हमें कुछ नहीं मिला तो हमें ऊपर जाना पड़ा। तो अगर मैं सॉल्यूशन नंबर वन की बात करूं, ध्यान से मेरी बात को समझना। सबसे पहली बात, मुझे अगर रेशो दी जाती है तो मैं हमेशा रेशो को क्या मानता हूं, x. Let let length to width ratio be, let let length and width be क्या होगी लेंथ और width? Four x and three x, क्योंकि लेंथ दी हुई है आपको फोर इज टू थ्री की रेशो में, तो एक हो गई फोर एक्स और एक हो गई थ्री एक्स। कहता है मगर एक बात है, जो साइड में इसके ना वुड लगी हुई है, वुड साइड में वुड है, तो वो सेवन ऐड कर रही है विड्थ में और एट ऐड कर रही है लेंथ में। तो हमने कहा देयरफॉर जो लेंथ हो गई, लेंथ में क्या ऐड हो रहा है, लेंथ है कितनी फोर एक्स, और लेंथ में ऐड क्या हो रहा है seven inches to width and eight inches to length, तो फोर एक्स प्लस एट, और विड्थ क्या है, विड्थ विड्थ थ्री एक्स, तो थ्री एक्स में क्या ऐड हो रहा है सेवन इंचेस, तो थ्री एक्स प्लस सेवन। कितनी आसान सी बात है, कुछ मुश्किल नहीं है। कहते हैं take the length of the glass portion as four x inches. Based on the above information, answer the following question. Write the expression for length and breadth of the window. This is the first answer. Done. कहते हैं फाइंड द पॉलिनोमियल। अब पॉलिनोमियल निकालने के लिए हमने एरिया ऑफ द विंडो निकालनी है। एरिया ऑफ द विंडो क्या होगी, लेंथ इनटू ब्रेथ। तो सॉल्यूशन नंबर टू पे अगर हम चलें तो सॉल्यूशन नंबर टू में जो पॉलिनोमियल होगा, पॉलिनोमियल इज, जो पॉलिनोमियल होगा वो क्या होगा, length into breadth, four x plus eight into three x plus seven. अब इनको मल्टीप्लाई करना शुरू करो। यहाँ पर फोर एक्स किससे मल्टीप्लाई होगा, थ्री एक्स से, तो ये होगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, और फोर एक्स मल्टीप्लाई होगा सेवन से, तो ये होगा ट्वेंटी एट एक्स, प्लस एट होगा थ्री से, तो eight into three is twenty four x, और एट इंटू सेवन इज फिफ्टी सिक्स। मेरी बात समझ में आई सबको, मैंने कैसे मल्टीप्लाई किया? सबसे पहले फोर एक्स को उठाया, थ्री एक्स और सेवन से कर दिया, एट को उठाया, थ्री एक्स और सेवन से कर दिया। अब यहाँ पर आंसर निकालने के लिए twelve x square plus fifty two x plus fifty six आपका पॉलिनोमियल आ गया। कितनी आसान सी बात है। कहते हैं what can be said about the number of zeros of the polynomial. Number of zeros depends on the maximum power of variable. Quadratic polynomial है, वेरिएबल की मैक्सिमम पावर टू है, तो जीरोस कितने होंगे, टू। आंसर इज टू, टू जीरोस। चलते हैं हम अपने आंसर नंबर थ्री पे। आंसर नंबर थ्री कहता है find zeros of the polynomial. अगर आपको इस पॉलिनोमियल के जीरोस निकालने हैं तो आपको इसकी स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म करनी होगी। मैंने कहा सर वो कैसे करेंगे, तो बहुत बड़ा नंबर है। मैंने कहा देखो बड़े बड़े नंबर्स की स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म भी वैसे ही करते हैं जैसे हम छोटे नंबर्स की करते हैं। यहाँ मल्टीप्लाई करके क्या चाहिए, twelve into fifty six, six seventy two और प्लस करके फिफ्टी टू नंबर ढूंढने पड़ेंगे। आपने कहा सर बड़ा लंबा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। मैंने कहा थोड़ा कॉमन सेंस लगाते हैं। मैंने कहा कैसे सर? मैंने कहा ऊपर देखो सेकंड पार्ट के सोल्यूशन में, मैंने कहा इसको हम कैसे लिख सकते हैं, 52 को हम कैसे लिख सकते हैं, 28 प्लस 24। ये इसकी मिडिल टर्म स्प्लिट ऑलरेडी हुई हुई है। जब आप इसकी मिडिल टर्म स्प्लिट करोगे आपको 28 और 24 नंबर ही मिलेंगे। अरे अच्छा सर, मैंने कहा यस, सोचो ध्यान से। तो आपने कहा सर अच्छा, तो मैंने कहा बिल्कुल। तो अगर आपको ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो थोड़ी कॉमन सेंस लगाना। 52x middle term split already teacher ने आपको करके दिया है, आपने खुद किया है इसको जब इसको सॉल्व किया तो, ठीक है। तो आपका यही आंसर आने वाला है, यही आंसर आने वाला है आपका, यही दो ब्रैकेट आने वाली है आपकी, और इसके जीरोस बताने के लिए आपको इन्हीं को जीरो के बराबर रखना पड़ेगा, समझे। तो ये आ गया ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, ट्वेंटी फोर को इसके साथ लिख दो क्योंकि ट्वेंटी फोर एक्स कॉमन आसान हो जाएगा लेना, और twenty eight x plus fifty six. यहाँ पर हमने ट्वेल्व एक्स कॉमन लिया, ट्वेल्व एक्स कॉमन लिया तो हमारे पास क्या आया, एक्स प्लस टू। फिर हमने यहाँ पर ट्वेंटी एट और फिफ्टी सिक्स में से ट्वेंटी एट कॉमन लिया, हमारे पास क्या आया, एक्स प्लस टू। और यहाँ पर हमारे पास आया एक्स प्लस टू एक ब्रैकेट और दूसरी bracket twelve x plus twenty eight. आपने कहा सर ब्रैकेट तो सेम आएंगे, ब्रैकेट तो सेम आई नहीं, ब्रैकेट सेम है, ध्यान से देखो। यहाँ से फोर कॉमन लो तो एक्स प्लस टू आया ना, और बाकी दूसरी ब्रैकेट सेम है आपकी थ्री एक्स प्लस सेवन, यहाँ से थ्री फोर कॉमन लो तो थ्री एक्स प्लस सेवन। तो बात वही है, बस हम इसको इधर से उधर लिख देते तो ये आ जाता। मगर जीरोस निकालने के लिए क्या करते हैं, therefore zeros are zeros are x plus two को जीरो के बराबर रख दो इज इक्वल टू जीरो, तो x कितना आया आपका माइनस टू। और क्या करो, ट्वेल्व एक्स प्लस ट्वेंटी एट को जीरो के बराबर रख दो, तो x कितना आया आपका minus twenty eight upon twelve. तो x कितना हुआ, ध्यान से देखो, माइनस, अब ये किससे गया, टू से गया, तो फोर्टीन अपॉन सिक्स, फिर टू से गया seven upon three, minus seven upon three. ये दो जीरोस हो गए, ये रहा आपका फाइनल आंसर। यहीं पे हमने की वीडियो को end. Wish you all the best, thank you so much. और हमारी सीरीज को देखते रहो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, wish you all the best.